बात मध्य प्रदेश की करेंगे। मध्य प्रदेश के धार में भोजशाला से जुड़ी हुई बड़ी खबर आपको बता दें, भोजशाला की ASI रिपोर्ट कोर्ट में पेश कर दी गई है। ASI ने एमपी हाईकोर्ट में सर्वे रिपोर्ट जमा की है, सबमिट की है। ASI सर्वे में भोजशाला में मंदिर होने के सबूत हैं, सूत्रों के हवाले से ये जानकारी मिल रही है। ASI ने 2000 पन्नों की, 2000 पेज की सर्वे रिपोर्ट कोर्ट में पेश की है। 22 जुलाई को अब इस पूरे मामले में कोर्ट की तरफ से सुनवाई की जाएगी। अखिलेश सोलंकी ज्यादा बातचीत के लिए लाइव हमारे सहयोगी इस वक्त सीधा हमारे साथ भोपाल से जुड़ चुके हैं। अखिलेश, काफी इंतजार इस रिपोर्ट का किया गया और आखिरकार आज ASI की तरफ से रिपोर्ट कोर्ट में सौंप दी गई है। क्या कहा जा रहा है कि इस रिपोर्ट में क्या हो सकता है, कौन सी बातें, कौन से बिंदु?
देखिए, अंठानवे दिन तक सर्वे होता है और सर्वे के बाद रिपोर्ट सबमिट करने के लिए 10 दिन का अतिरिक्त समय मांगा जाता है, जो आज पूरा हुआ और आज कोर्ट में रिपोर्ट सबमिट हो गई और 22 तारीख को अगली सुनवाई होगी।
जी
इस रिपोर्ट के अंदर क्या है तो सोर्सेस के हवाले से काफी कुछ जानकारी सामने आ रही है, जो मैं आपको बता दूं कि देखिए 500 मीटर का जो दायरा था उसका सर्वे किया गया और जिसमें जो फाइंडिंग्स हैं उसमें भगवान की कई मूर्तियां, भगवान कृष्ण की, शिव की, हनुमान की, ब्रह्मा, बाघ देवी की मूर्ति, क्योंकि बाघ देवी का इसको मंदिर माना जाता है भोजशाला का, जो हिंदू पक्ष का दावा है, तो तमाम तरह की गतिविधियां वहां पे देखने को मिली और सबूत मिले हैं। और 14 जुलाई को जब ये रिपोर्ट सबमिट होनी थी, यानी कि कल वो संडे था, तो आज मंडे होने के कारण इसको सबमिट किया गया है। 1700 से ज्यादा अवशेष जो हैं यहाँ से पाए गए हैं, जो रिपोर्ट कह रही है, जो सूत्र हमें बता रहे हैं ASI के, और फोटोग्राफी और वीडियोग्राफी हुई है तमाम दस्तावेजों की, तमाम चीज़ों की। तो ग्राउंड पेनिट्रेटिंग रडार यानी जीपीआर और ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम जीपीएस की सहायता से तमाम रिपोर्ट तैयार की गई है। अब देखना यह होगा कि 22 तारीख को जो हाईकोर्ट की इंदौर पीठ है उसका क्या रुख रहता है, क्योंकि सुनवाई 22 को होगी। क्योंकि देखिए इसमें और भी पक्ष हैं। मुस्लिम पक्षकारों ने सुप्रीम कोर्ट में अपील की है कि रिपोर्ट जो है उसके बाद भी इस केस को एक तरह से क्या फाइंडिंग्स हैं इसको जाहिर नहीं किया जाए, उनका पक्ष सुना जाए। इसके साथ साथ जैन पक्ष जो है वो कह रहा है ये मंदिर हमारा है। तो अभी पेचीदा हैं चीजें, लेकिन जो साइंटिफिक एविडेंस हैं उसको लेकर जो सोर्स कह रहे हैं उसमें काफी कुछ तस्वीर जो है हिंदू पक्ष के पक्ष में एक तरह से नजर आ रही है।
पक्ष में अखिलेश, क्योंकि सबके अपने अपने दावे हैं, जैसे मुस्लिम पक्ष की बात करें उनके अपने दावे हैं, जैन पक्ष की आपने बात की, उनका कहना है कि मंदिर उनका है, लेकिन जो सबूत मिले हैं और क्योंकि अंठानवे दिन ये सर्वे चला है तो जाहिर सी बात है एक नहीं दो नहीं बल्कि बहुत सारे सबूत यहाँ से मिले हैं, क्योंकि 2000 से ज्यादा पन्नों की रिपोर्ट है।
जी
ऐसे में जो हिंदू पक्ष का दावा है ये सबूत उसको और ज्यादा मजबूत करते हैं।
And today after the report uh, of 90, and today after the report which is filed into 2000 pages and this survey which is conducted for 98 days, our case is uh, become very strong before the Honorable Indore High Court. There is a there is a stay granted by the Honorable Supreme Court on 1st of April on the proceedings of the Indore High Court. So we will be approaching the Honorable Supreme Court so far as the vacation of stay is concerned. So we are hopeful that uh, in future uh, the uh, truth of Bhojshala will uh, will prove to the hilt, and this order of uh, ASI passed in 2003 will be ultimately quashed.
Will uh, press have any impact on this?
No, Places of Worship Act has no bearing in this case, because in the Places of Worship Act itself it is mentioned that if any monument is protected by under the ASI Act 1958, Places of Worship Act is not applicable. So, so far as Places of Worship Act applicability is concerned, the Act itself says so. So therefore we are out of the clutches of Places of Worship Act so far as this case is concerned.
Sir Hindi में का रिपोर्ट आया है भोजशाला में, ये कितना सिग्निफिकेंट होगा?
नहीं, काफ़ी सिग्निफिकेंट रिपोर्ट है भोजशाला में आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की। आर्कियोलॉजिकल सर्वे ने जो रिपोर्ट फाइल की, इससे हमारा केस और मजबूत होता है। और मुझे ऐसा, मैं ऐसा मानता हूं कि जो 2003 में ASI ने गलत आदेश पारित किया था इसी जगह पे पूजा करने का और इसी जगह पे नमाज पढ़ने का मंगल को और फ्राइडे को, वो आदेश गलत है। इंदौर हाईकोर्ट के सामने हम इस मामले को लेके गए थे। ऑनरेबल इंदौर हाईकोर्ट ने ASI के सर्वे का निर्देश दिया था। 98 डेज़ का ASI का सर्वे हुआ है। ASI ने 2000 पन्ने की रिपोर्ट फाइल की है और जो हमारा केस है वो इस रिपोर्ट के बाद और स्ट्रांग होता है।
सर आपका मैटर सुप्रीम कोर्ट में भी है, स्टेटस क्या है?
नहीं, जो वहाँ की कमेटी है, मॉस्क कमेटी है, वो सुप्रीम कोर्ट आई थी इंदौर हाई कोर्ट के आदेश के खिलाफ, जिसमें ASI सर्वे को अपॉइंट किया गया था, ASI को नियुक्त किया गया था। ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने 1 अप्रैल को ये निर्देश पारित किया था कि ASI will not proceed, the Indore High Court will not proceed further in terms of the ASI report. तो अभी इंदौर हाई कोर्ट की प्रोसीडिंग्स पे एक पार्शियल स्टे है ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट का, जिसके वेकेशन के लिए हम ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे और स्टे वेकेशन की मांग करेंगे।
तो हिंदू पक्ष के वकील विष्णु शंकर को आप सुन रहे थे। अखिलेश सोलंकी इस वक्त लगातार हमारे सहयोगी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। अखिलेश, जिस बात का जिक्र अभी हम कर भी रहे थे उसी बात का जिक्र विष्णु जैन शंकर भी कर रहे हैं कि अंठानवे दिन ये पूरा सर्वे चला है, 2000 से ज़्यादा के पन्नों के रिपोर्ट है, इसके अलावा 1700 से ज़्यादा प्रमाण मिले हैं, अवशेष मिले हैं। तो जाहिर सी बात है जो हिंदू पक्ष है उनका अपने आप में ये केस स्ट्रांग हो जाता है।
और देखिए, जिस तरह से आप हिंदू पक्ष के वकील को सुन रहे थे, जो बात हम कह रहे थे वही बात है कि पहले तो स्टे दिया हुआ था कि कोई भी सर्वे नहीं होगा, लेकिन जब सुप्रीम कोर्ट हिंदू पक्ष मूव हुआ तब सर्वे की परमिशन हुई और सुप्रीम कोर्ट ने उसी वक्त ये कह दिया था कि कोई भी फाइंडिंग या कोई भी फैसला जो है सुप्रीम कोर्ट के एक तरह से निर्देश के बिना आगे नहीं बढ़ेगा।
हम्म
यानी कि 22 तारीख को कोई फैसला आएगा, इस बात को लेकर कहीं कोई कह सकते हैं कि उम्मीद नहीं है। 22 तारीख तक ये रिपोर्ट एक तरह से आज सबमिट हो गई, इंदौर हाईकोर्ट जो खंडपीठ है उसमें गई है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट इस पर क्या रुख लेगा उस पर चीजें आगे बढ़ेंगी। किसका पक्ष मजबूत होगा, क्योंकि सब जुडिस है मामला, इसमें एक मीडिया के तौर पर हमको किसी का पक्ष लेने की जरूरत नहीं है, लेकिन जो पक्ष अपनी अपनी बातें रख रहे हैं, उनके तर्क जो हैं उसकी बात हम कर सकते हैं।
बिल्कुल। हम्म।
लेकिन ये तय है कि आज जब रिपोर्ट सबमिट हो गई है, 2000 पन्नों की 1700 से ज्यादा एविडेंस हैं। अब 22 तारीख को इंदौर की जो खंडपीठ है जबलपुर हाईकोर्ट की, उसमें क्या निकलता है ये देखना दिलचस्प होगा और सुप्रीम कोर्ट क्या कहता है इस पर भी सबकी निगाहें।
हम्म।
जी
और अखिलेश, क्योंकि मुस्लिम पक्ष की अगर बात करें, क्योंकि नमाज वहां पर होती है, आ, ऐसे में जो हिंदू पक्ष है उनकी तरफ से, क्योंकि अभी ये बात खुद वकील भी कह रहे थे, विष्णु जैन शंकर भी कह रहे थे कि हम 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 लोगों की तरफ से याचिका है कि जो वहां पर मंडे और फ्राइडे को नमाज की जाती है वो ना हो, उसको बंद किया जाए, तो क्या इस पर भी कोर्ट की तरफ से कुछ फैसला सुनाया जा सकता है क्या?
देखिए, अभी हमें लगता है कि कोर्ट से कोई फैसला आएगा इस बात की उम्मीद इसलिए नहीं है क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में मामला जाएगा, ये तय है।
हम्म।
लेकिन अभी दोनों ही पक्ष की अगर हम बात करें तो मंगल को यहाँ पर पूजा होती है हिंदू पक्ष की तरफ से और जुमे को यानी कि शुक्रवार को मुस्लिम यहाँ पर नमाज अदा करते हैं। बाकी डेज में कोई भी आ जा सकता है, जिस तरह का प्रावधान है। अब दोनों ही पक्ष ये चाहते हैं, मुस्लिम पक्ष ये चाहता है कि पूरी तरह से ये टेरिटरी उनको मिल जाए और हिंदू पक्ष ये चाहता है कि पूरी टेरिटरी उनको पूजा के लिए मिल जाए। तो अब ये मामला थोड़ा लंबा खिंचेगा, लेकिन अभी शुरुआत है और वैज्ञानिक एविडेंस के आधार पर ही हमने देखा कि पीछे भी फैसले हुए हैं, चाहे ज्ञानवापी की बात हो या अयोध्या की बात हो, तो भोजशाला में भी उसी तरह चीजें आगे बढ़ेंगी, इस तरह के संकेत हैं। लेकिन कोर्ट क्या रुख रहेगा और कोर्ट में 22 तारीख की जो सुनवाई है उसके बाद क्या सुप्रीम कोर्ट मैटर जाएगा और सुप्रीम कोर्ट का क्या रुख रहेगा, उस पर सबकी निगाहें। जी।
बिल्कुल अखिलेश, आपने सही कहा कि सुप्रीम कोर्ट तो ये पूरा मैटर जाना तय है और सुप्रीम कोर्ट का क्या रुख इस पूरे मामले पर रहता है, इस बात पर सबकी नजरें टिकी रहेंगी। हालांकि देखिए, हर धर्म के जो लोग हैं उनके अपने इसमें पक्ष है, चाहे वो हिंदू धर्म हो, मुस्लिम धर्म हो या फिर जैन हो, उनका ये कहना है कि मंदिर उनका है, लेकिन कोर्ट क्या इस पूरे मामले में कहेगा ये देखना उतना ही ज्यादा इंपॉर्टेंट होगा। आपका बहुत बहुत शुक्रिया तमाम जानकारी देने के लिए अखिलेश।